हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू प्रेडियम क्लासेज मैं कमल सिंग जिसके आप विश्वास कर सकते हैं विलिव कर सकते हैं एजुपिशन के लिए तो आज अपनी ग्लास जो है वह आगे बढ़ रही है और नेक्स्ट क्लास क्या है डेमेजिं इस्टेज डेमेजिं इस्टेज हम पुरानी क्लास को थोड़ा जिवाइज करें तो क्या मैंने सबसे पहले पहली क्लास में आपको इंसेक्ट समझाया इंसेक्ट से पेश्ट समझाया उनकी लेवल को समझाया एक्जामपल के बाद में लास तक माउठ पाट समझे और अब अब उस ओडर में जो जो मेटा मॉर्फिस में पता चला था निम लारवा अडर जो इस्टेश थी तो इंसेक्ट में अब अगला टॉपिक है कहता है कि हमें अगर में कोई क्यूशन पूछा जाएगा ऐसा पूछ सकते हैं कि किस ओडर में या किस इंसेक्ट में कौन सी स्टेश हांपूल होती है तो हम बात करें क्या कि कुछ मेजर मॉडर लिया है में कॉलियोप्टेरा लेपिड़ोप्टेरा हैं इसमें कि कौन सी स्टेश हांपूल है . कौन सि स्टेश क्रॉप को नुकसान कचाती है कौन सी इस्टेश च्रॉप को जादा ग्सान कचाती है तो हमने यह पड़ा हुआ है कि स्टेश जातो होगी इनकंप्लिक्ट में और विसके बाद करेंगे तो उसमें निम्फ स्टेज होगी या डल्ड होगी सेके या फिर एग एग कभी भी हौफुल नहीं होगे लारवा स्टेज होगी या फिर प्योपा स्टेज ओगी या फिर अड़र्ट स्टेज होगी इन चार-पाँच स्टेज में से कौन से इस जादा जादा हमफुल होती है तो उसके बारें बात करेंगे घांसा जब सब्छेस जबर है कि ऐग्व에 निम्व बने गा तो उसे अपने अपने लाइफ साइब को आगे डाने के लिए उस सब्छी सब्सक्राइब करता है तो इसका मतलब लार्वा स्टेज हम सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब करते हैं लार्वा स्टेज सब्सक्राइब करते हैं इसमें लार्वा को किस नाम से जाते हैं लार्वा किस नाम से जाने जाता है और उसमें लार्वा और दोनों ही हामफुल स्टेज है तो किस्ट अगर पुछा जाए कि कॉलियोप टेरा में कौन सी स्टेज ज्यादा आंफुल है तो आंसर जाएगा बोत लार्वा और अडर्वा और अगर इसको किस्ट को फिर से मोटिवाई किया जाए यह बहुत अच्छा टॉपिक है डेमरेजिंग स्टेज और हैं तो लार्वा की बार करें तो केटर पिलर लार्वा जो होता है वह क्यों लार्वा के अंदर होगा लार्वा होगा वह केटर्पिलर के नाम से जाना जाएगा और यह केटर्पिलर ही देमेजिंग स्टेज की किस नाम प्लस है यह नहीं कि हों और हैंट्रोप्लिट में धोनों क्राइब बहुत हैं है इस तो निम और होगा निम भी डेमेज करेगा और से भी डेमेज होगा थिर दिप्टेरा के अंदर हम देखें पैरा से पैरा साइट्स होते हैं वह उन्हें मेगट के नाम से जानते हैं तो टिप्टेर ओडर में हमारे पास आज जाएगा मैगट उसकी हामफुल स्टेज होगी लास्ट वान हमने पैरा जिसमें टॉक्सिक सबस्टेंस है यह लगवग लगवग सभी इंसेक्ट जो होगे इंसेक्ट क्या करें कि बेनिफीचल इ सब्सक्राइब करते हैं नोब सब्सक्राइब करने के लिए नुब क्दाइब सब्सक्राइब थी तो आगा कि पारका अब माउट पार्ट में कौन कौन से पार्ट केस नाम से जान जाते हैं क्या काम आ रहे हैं क्या यूपर यूज है उससे पहले जाएं तो हमने उसके एक्जामपल ही कहे हैं इसके करने इंकम्प्लीट मेटामर्पोस इसके उसमें सा उडर किस इंसे को रकरा है अब अब दिमाद लगाना और अगले मुझे कमेंट करके बताना मैं आपसे क्रिशन पूछ रहा हूं कि लेटी डॉप टेरा का एग्जामपल क्या है अगर आपको उसके एग्जामपल पता सकते हो कि लेटी डॉप पर हमें आने वाले एग्जामपल में कौन सी स्टेज हम पूलोगी तो हां से जाएगा गैटर पिलर समझ मारी हैं तो हम ऐसे क्रिशन आपसे पूछने वाले हैं अगले وीडियों में अब तक के वीडियों क्यों के क्रिश्ँंगा और question आपको मेरे यहां बोडे ठीट पर और वोर्ट से आपसे क्यूषिन के आंसर पूछना चाहूँगा आप चाहें तो मुझे कमेंट करके आंसर ज़रूर दर रहाँ दे आपने फिसको मैं अभाल दिशाखे लिक्षर लिक्टर लिक्टर लेक्टर आँगा, मैं लिक्या हुगा तो आज की क्लास यहीं तक रोखेंगे, अब हम नेक्स क्लास में नया कुस्ट टॉपिक लेके आएंगे, उसमें हम बात करेंगे किसकी माउथ पार्ट की, कि कौन्स इंसेक्ट का माउथ पार्ट किस तरीका का होता है? पायरस क्टिंग टैब का होता है हक इंगे का कटिंग टैफुर इंगे का हmäß का होता है या लेक्न टैफ का होता है तो वह जुटनी बीश तॉट में हम इसी ली बातवाया से पढ़ने वाद है, और आज की ख्लास में आपको क्या क्या समझते है उसमें मुच्छ नुचे को आपको एक एक वीडियो एक एक क्षिशन का बेटेश अप्टाए एंड अमदो जी नो किस्टन लेके आएगी नो किस्टन में से मैं आपको हर टॉपिक ऐसे ही शौट करके पढ़ोगे थियोरी में पढ़ने पढ़ोगे तब भी आप इसका कंक्लिजन ऐसे ही गाल होगे जैसे आपके एक थौट बनी हुई है उस थौट को चेंज करें प्लीज आप इस वीडियो को ध्यान से समझें यह आपको कहीं कहीं वेटेश देके जाएगा जब सेलेक्शन होता है तब आप ऐसे बोलने वाले हो करें उस औरने क्लास लगाई थी उस क्लास के अंदर आपको पूर पूरी बुक को बढ़ें और बुक को पड़ने के वाद में किसी टॉपिक को अपको टॉपिक के अंदर आप उसका एनलाइस कर रहे हैं और आपको डिरेक्ट समरी बता रहे हुँ तो क्या इस पिल्ट वर्क करके देखें आपको कुछ पोजीटिव लगे तो जरूर बताए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइगन जरूर प्रेस करके रहें जिससे मेरी नई अपडेट आपको टाइम तु टाइम मिलती रहे हैं थैंक्यू, थैंक्यू सो मच